पर्पेंडिकूलर बाइसेक्टर आफ गिवन लाइन सेगमेंट मतलब एक गिवन मेजरमेंट की अगर आपको एक लाइन दे दी जाए उसका आपको पर्पेंडिकूलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है पर्पेंडिकूलर बाइसेक्टर आखिर होता क्या है पर्पेंडिकूलर बाइसेक्टर में आपको दो वर्ड्स दिख रहे हैं एक पर्पेंडिकूलर और एक बाइसेक्टर bisector का meaning हमने construction number 1 में देखा था जो line किसी भी चीज़ को 2 equal parts में divide करें So, एक line segment का bisector मतलब एक ऐसी line जो line segment को 2 equal equal parts में divide कर रही है जो दूसरा word है perpendicular मतलब यह जो bisector होगा यह जो line segment आपको given है उसके उपर 90 degree का angle form करेगी So, that means एक ऐसी line आपको draw करनी है जो एक given line segment को equal parts में divide भी करे और जहां उसको वो cut करे जहां उसको वो intercept करे वहाँ पर 90 degree का angle भी बनाए ठीक है? So, इसको बनाने के लिए हम एक example ले लेते हैं So, the example is to draw a line AB is equal to 10 cm एक line segment आपको दे दी गई है 10 cm और उसका नाम दिया है AB and it's perpendicular bisector अब इस line segment का हमें perpendicular bisector draw करना है ठीक है? तो सबसे पहले आप line segment draw करेंगे AB with a scale and pencil scale और pencil लेकर आपको 10 cm की एक line draw करनी है ठीक है? जब 10 cm की line आप draw कर लेंगे उसके एक end पर आपको लिखना है A और दूसरे end पर आपको लिखना है B तो ये हो गया AB line segment अब इस AB line segment का हमें perpendicular bisector बनाना है तो इसका पहला step है perpendicular bisector बनाने के लिए taking A and B as centers and radius more than half AB draw arcs on both sides of line segment AB अब आपको एक-एक करके A को center लेना है और फिर B को center लेना है और आप क्या करेंगे? सबसे पहले compass लेंगे ठीक है? compass का pin वाला part जो है वो A point पर रखकर आपको compass को खोलना है और कितना खोलेंगे आप? AB जितना आपको measurement दिया हुआ है उसके half से ज़ादा approximately आपको देखेंगे कि उसके half से वो compass ज़ादा खुली हो ठीक है? तो अब आपके पास compass एक particular radius पर खुल गई जो की AB के half से ज़ादा है अब आप A पर pin वाला part रखिए और उपर की तरफ एक arc draw कीजिए और line के नीचे की तरफ भी draw कीजिए मतलब line के दोना तरफ आपने A point पर रखकर arcs draw कर ली अब सेम तरीके से B पर आप compass का pin वाला part रखिए और जो आपने A वाली arcs draw की थी उनको cut करिए ठीक है? B पर आपने compass का pin वाला part सबसे पहले जब उपर आपने arc draw की तो A वाली उपर वाली arc को intersect किया और फिर नीचे जब draw की तो A वाली नीचे वाली arc को intersect किया, ठीक है? तो line के उपर जो दोनो arcs cut कर रही है, cross बना रही है उसको आप M नाम दे दीजे और line के नीचे जो arcs cut कर रही है, cross बना रही है उनको आप N नाम दे दीजे आप अपनी मर्जी से कोई भी नेम दे सकते हैं लेकिन example के लिए हमने M और N नेम दिया है ठीक है? Now the last step is to join M-N, आपको जो M और N points मिले हैं अभी, scale और pencil को use करके उन दोनों points को आप join कर देंगे अब यह जो line M-N आपके पास आई है, this is the required perpendicular bisector अगर आप check करने के लिए इसको scale से measure करेंगे तो अगर intersection point को आप P का नाम दे दे so AP और PB यह दोनों आपस पे बिलकुँ सेम होंगे इस example के according 5 cm और 5 cm होंगे fine, so this M-N line is the perpendicular bisector of line segment AB